संकर्प लिया है, उसको क्रिपित करने के लिए हर परिवार से घर से एक-एक ब्यक्ती पांच-पांच ब्रक्श लगाए और उसके लिए ही मैं कटीवद हूं और बास्ता मैं स्वागत करता हूं इसका और मैं समर्तान करता हूं धालिया जी भी कि मोजूद है उनका ही मैं स्वागत करता हूँ हमारे चोकसे जी का भी स्वागत करता हूँ जयो जी अक टरागे बड़ा है शुकरे हैं जू आपके जो नए मेहमान है उन तो सुनेए अपन जी का मैं बेटी कर रहा हूं और मैं राजूरिया जी को एक बार और कॉल कर लेता सब लोग इंदिजार कर लें समया जी की आवाज नहीं आ रही थी ठीक से उस वक्त तो राकेश भिया समया जी को वापिस से कॉल कर सकते हैं कि कर दो रही है कि कि आवा बाकेश्थ कि देखो आब जा रहे हैं हाँ हाँ विलकु लोग के बहुत ही बड़ी आवाज आ रही है आपका वीडियो मेरे खाल से म्यूट कर खाया आपने अच्छा आप नीचे एक बार देखिए वीडियो वाले पिक हाँ आगे बहुत बढ़िया तो अच्छा प्रणाम और हमारे भीच में हमारे भीच में धर्मादिकारी पंडित विश्णु राजवरिया जी है और हम सब इसको बैदिक पदिती के अमसार भी द्रक्ष लगाना कितना उपयोगी है और धुरू पूर्मा पर यदि लगाएंगे तो इसका इसकी जानकारी लेंगे पंडित विश्णु राजवरिया जी सेव अभी मैं आपकी चर्चसुनी मैं ने मैं देख है अजवरिया साभ भी हर्द भी हर्द के रह特े हैं और और फिर से हम अपने हारत वर्ष की संस्कृति के उद्भव की वर बढ़ें तो यह संकल्प है हमारा, तो जैसा कि अभी राकेश जी नह कहा कि ब्रक्षों के ब्रक्षारोपन क्यों किया जाता है और हमारे सास्त्रों में कि क्या महत्ता है, इसके विसे में आज संचिप्त चर्चा यहां पर अवश्य करेंगे. तो देखे हमारा सास्त्र और हमारा सनातन धर्म, परक्रती को अपना सब कुछ मानता है, उसी को ईश्वर मानता है, उसी को देवता मानता है, परक्रती हमारा ईश्वर है, और परक्रती में सब कुछ है, पंच तत्व से सारी परक्रती बनती है, और हमारे ब्रक्ष, हमारे पूझते हैं, प्रकृति के हम जल के हमारे बरुन देवता के रूप में, जल को पूझते हैंس, और शिखर और बड़े-बड़े परवतों पर हम पुझा करने के लिए जाते हैं, उसी परकार से पवित्र नदियों की पुझा अर्चन करने के लिए हम तीर्थों में इस्थान क कर निकली जाते हैं इसी प्रकार हमारी प्रकृती में व्रक्षा व्रक्षों की पूजा का बहुत मैत्व है व्रक्षों के प्रती समर्पन का बड़ा भाव है तो व्रक्षों को उनका पालन पोशन करना उनका समरक्षन करना और उनको छती होने से बचाना ये सब हमारे सनातन धर्म के विशेश अंग है। देखिए अभी कुछी दिन पहले बट साबित्री अमावस्याती और उसके बाद में सुकल पक्ष में बट साबित्री पूर्डिमा का ब्रत आया। तो ये दोनों तीन दिन तक चलते हैं। तो तीन दिन तक बट की पूजा होती हैं। सुभाग्यपती इस्तरियां जाती हैं, बट परक्ष के समीप जाती हैं, उसकी कच्चा सूत लेके उसकी 108 परिक्रमाएं लगाती हैं। क्यों लगाती हैं? क्योंकि जिस प्रकार से साबित्री ने सत्टिवान को यमराज के पास से बापिस सुभाग्यप्राप्त कर लिया उसी परकार से उनकी पती की दीर गाई हुए, इसके लिए वो बट सावित्री की पूजा करती हैं। हमारे यहां नित्य प्रती तुलसी जी की पूजा की जाती है। और हर आंगन में आपको तुलसी का पौधा मिलेगा। उसमें भी कई नियम होते हैं। रभी बार के दिन तुलसी का इसवर्ष नहीं करेंगे, उनके पत्ते नहीं तोडेंगे। इस तरह के अन्य दिनों के भी होते हैं। अमावश्या का होता है, बुदवार का होता है। उससे उस वोधे का समरक्षन होता है। लेकन उसकी नित्य पूजा अवश्य करते हैं। इसी प्रकार से पी पीपल को पित्रों का वास हमारे पीपल के ब्रक्ष में माना जाता है। और हमारा गुरू के रूप में पीपल ब्रक्ष को आराद्धी की रूप में माना जाता है। तो हमारे यह देखा गया कि हर सनीवार के दिन पीपल के ब्रक्ष में जल चड़ाने वाले अशंग लोग दीप प्रजुलित करके वहां प्रकाशित करेंगे इसी प्रकार से वर्ष में हमारे अनेक तीज तेवहार ब्रक्षों पर ही आधारित यह से मैंने बट सवित्री व्रत का उधारन दिया ऐसे पीपल पूनम भी होती है पुर्णी मैं के दिन पीपल का विषेश पूजन अर्चन होता है और प्रतेक शनीवार को अमा वश्या को तो निश्चित रूप से होता ही है इसी प्रकार से आवला नौमी का पर्वा आता है और परिक्रमा करके भगवान को घोग लगा कर और सभाँ परिशाद की रूप में सब आउले किब्रक्ष की नीचे बैटके ही भोजन परिशादी गिराण करते हैं। इससे आयू बढ़ती है। जब हमारे वर्ष का सुवारंब होता है तो गुडी पढ़वा से हमारे संबत सर का सुवारंब होता है। वर्ष परिंत जो भी इस नीम की गोली को खाएगा वर्ष परिंत उसको ज्वर नहीं होगा आरोग्य रहेगा ऐसे बहुत मतलब बट ब्रक्ष की पूजा आउले की पूजा आम के ब्रक्ष की पूजा आमल की एका दसी आती है आम के ब्रक्ष की पूजा होती है और आम का सेव इसी प्रकार से जब दसेरा आता है तो आपने देखा होगा सुना होगा कि सोना पत्ता लेकर और दसेरे के दिन भगवान के मंदिर में जाकर एक सोना पत्ता चड़ाते हैं तो कचनार का पत्ता होता है तो कचनार वरक्ष का कितना महत होता है ऐसी एक समी वरक्ष होता है तो सम तो सनातन धर में ब्रक्षों के पालन पोशन का बड़ा महत वताया गया है। व्रक्षा रोपन के रूप में मनाया जाए, तो हमारे गुरु की कृपा हम सब को अवश्य ही प्राप्त होगी। और मैं एक आग्रे और करूँगा कि गुरु पूर्णिमा के ठीक 15 दिन बाद हर्याली अमावश्या आती है। प्रिश्न पक्ष अमावश्या को हर्याली अमावश्या कहते हैं। और यह आग्रे अमावश्या व्रक्षा रोपन का दिन एक प्राचीन सनातन परंपरा में व्रक्षा रोपन के दन ही कहलाता है। तो मेरा तो आग्रही है कि हर समाज के व्यक्ति एक दिन निर्धायत कर लें, गुरु पूर्णिमा से प्रारंब करके और हरयाली अमावश्या तक कोई ना कोई इस्थान पर व्रक्षारोपन करते जाएं और हरयाली अमावश्या को हम सब एकी इस्थान पर एकत रहों और उस सासन का नियमों उसी के अनुसार अपन करना पड़ेगा अभी इस वर्स तो आगे अपन को इसको और विस्तार देने की आवश्यक्ता होगी, तो जो सासन के नियम हैं, उनके पालन के करते हुए, इस प्रकार से करें कि सासन का नियम भी ना टूटे और हमारी परंपरा का नि सास्तरी पक्ष कुछ चीज बताता हूं, हम जब पूजन करते हैं, तो कलस में पंच पल्लब लगाए जाते हैं, और पंच पल्लबों का इतना महत होता है, उसके लिए हमको मंत्र भी पढ़ना पढ़ता है, और उसका हम मंत्र पढ़ते हैं, ओम अस्वत्थे बो निखा दिनम पर्ने बो बसतिस्कृता गोबाज इत्खिला साथा जसा नावाता पूरुखम्मा, इसका तात पर ये है, कि अस्वत्थ याने पीपल, गूलर, पाकर, पलाश, आम्र, इन सब के एक एक पत्ते हम कलश्कू पर इस्थापित करते हैं, और उनको इस्थापित करके पूजन करने से, जो भी पूजन करने वाला आचारे है और यजवान है, उनके आयुष में बृद्धी होती है, और प्रकरती में बृद्धी होती है, प्रकरती में हरयाली चाती है, उसका हमको वर्दान प्राप्त होता है, तो प्रकरती के अभाव म जीवन संभव नहीं हैं, एक पीपल का ब्रक्ष जिसका आकार 30 वाई 30 का हो, 30 फिट का घेरा हो, व्यज्यानिकों ने भी ये सिद्ध कर दिया है, कि वो 300 व्यक्तियों के जीवन जीने के लिए ऑक्सिजन देता है, जो पूरा जीवन जी सकते हैं, 300 व्यक्ति, एक पीपल के ब् प्रक्ष ही जीवन हैं, प्रक्षों को और जल को यदि संचित किया गया, स्वक्ष रखा गया, उनकी रक्षा की गई, तो ये जीवन की भी रक्षा होगी, इसलिए प्रतेक मानव का कर्तब्य है, और इस संकल्प को आप लोगों ने उठाया है, तो आप सब बहुत बहुत पात रहें, और जब भी सेवा का अवसर आप प्रदान करेंगे, मैं स्वयम आपके साथ खड़ा रहूँगा। और ये हर्याली अमावस्या ये हमारे लिए बहुत पावन है, और मेरे ख्याल से मैं मन में मेरे चिंता भी हो ली थी कि गुरु पो निवा एक दिन हम कर लेंगे और आगे शा करेंगे, तो आपने ये पंदरा दिन का जो विंडो दे दिया, पांच तारिक से बीस तारिक तक 20 तारिक को हरे आली मवश्या आएगी. इसा व्रिहद कि हम खुद चौंक जाएं कि इतना बड़ा संकल्प भी लिया जा सकता है और उसको पिर ईश्वर के और गुरु जी के आशिरवाद पे छोड़ दें कि अब वो पूरा होगा नी होगा, हम तो अपना रास्ता तै कर देंगे, तो बेलकुल आशिरवाद पूर अपना बड़ा संस्कृति है तो हम परियावरन को परवरिस देती है, एक महलकुल, क्योंकि हमने ये देखा है कि पीपल को और अन जो ब्रक्ष हैं अपने चाम उनको इतना धार्मत महत उपिजा गया है, और एक्छल में है भी गो, हमारे आप पीपल को प्रड़ लगा है 30-30 में ही है, और मैं चाहूँगा कि आप सभी दोग मैं ले चलूँ और वो पीपल का ब्रक्ष देखा हूँ मैं, और उसको पल्जवत करता हूँ, उसकी पूजन भी करता हूँ, मैं तो धन हो गया आप लोगों के बीच में, क्योंकि परियावरान को जीवन्तता अगर आपको देखना है, तो अभी जो करोना काल हुआ है, वो ह परियावरान की विक्रती से ही ये बीमारी आई है, और परियावरान अगर शुक्त होता है, तो ये कहीं भी नहीं आती है, तो अभी जो हम बचे हुए हैं, तो परियावरान सुद्ध है, तभी बचे हुए हैं, जितने लोग बचे हुए हैं, वो परियावरान के कारण ही ब जाए उसको स्वोगई आप देख लीजए हम तो चाहते हैं जादा है जादा आप लोगों का आप लोगों का मार्डिशन पराप्तों और हम परियादा के साथ में इस काम पिचारू तरीके सकते हैं बिलकुल अभी अपन बिलकुल कॉरोना की जो साज की नियम है उनका पालन कर इसाल डिस्पेंसिंग का मैंटेन करते हुए और ब्लक्षा रोबन आवश्च्य करेंगे नियुकण कुछु मॉ जी सर बिलकुल के हैं आलो है साथ बिलकुल जी है यह वैज मैं यह चाहा रहा था कि हमारे जितने समाज के लोग जुड़ गहें हिए जी अलाग जोड़ पा गभार कभि झनलों कि जुड़ रहे हैं तो हें हर समाज के बीच में हम एक जन अवियान को लेकर इसको चल रहे हैं तो इतने लोग अभी जुड़े हैं, मैं सबसे चाहता हूँ, आज हम ये संकल्प लेज़ें के गुरुपूरुमा के दिन, हम सब लोग संकल्प के साथ, पूरे समाज के लोगों को एकटा करेंगे और दिरक्षारोपन करेंगे, और कोशस करेंगे, कि अपने नक्षत्र और र की आपको इसकी सूची उपलब्द कराइंगे और इसके इन ब्रक्षों को कहां से प्राप्त किया जाएगा इसकी व्यवस्तावी करने की पुछना प्यास करेंगे, नर्षणी में हमारा परिचे है, बन बिबाद से भी हम बात कर लेंगे, बन बिबाद मेंने मित्प हैं, ज आप सब अपनी अपनी समाज का नेत्रत्व करते हैं, तो आप जिस परकार से अभी अपन सब बात कर रहे हैं, आप अपनी समाजों के अंदर भी इसी परकार से जूम एप पर आकर एक बार चर्चा अवस्य करें, सब लोगों जितने ज्यादा से ज्यादा लोगों से आप चर् आपकी चिंता करेंगे। जब भी आप आदेश करेंगे मैं उसे स्पेल पर पहुंच जाओंगा। इस लिंक को भी सब अपने अपनी फेस्टोप पर बॉट्टोप पर डालें अपने अपने गुरुप में डालें तो एक खबर अभी मैं एक खबर बनाता हूं तो खबर तो एक निश्चित वात है कि हमारा जो एक अंडोलन है एक जन अंडोलन बन जाएगा और हर व्यक्ति ये कहेगा कि नहीं गुरु पहुंआ के दिन हमें पांच ब्रक्ष लगाना है। कल लोगा जैंक ब्रक्ष देते हैं लेकिन पीपल वर्ट उसमें दुनिया में सबसे ज्यादा ऑक्षिजन देने वाले प्रक्ष होता है। क्योंकि उसका घेरा बहुत ज़्यादा होता है, पीपल का तो ऐसा कहते हैं कि एक पीपल जंगल का मूल होता है, एक पीपल लगा दीजिये और कुछ दिन छोड़ दीजिये तो आसपास का पूरा हिलाता वो छेक लेगा वो जंगल बना देगा, इसलिए प्रिश्न अर्वान पॉष्टोर और बर्गत में खूबी होती है कि बर्गत दिन में स्कार्बन डायक्सडाइड गरहन करता है और रात को कार्बन डायकसड छोड़ता है, आप देखेंगे पुराने गाउं में जाके देखेंगे तो रातिरी में बर्गत के नीचे किसान लोग खाटिया लगा के नहीं सोते हैं, पीपल के नीचे सो जाते हैं, इसलिए नहीं सोते हैं, एक information मैं और साजहा करना चाहूंगा, एक देनेट से भी कम समय लूँगा, गुरुजी आपके ध्यान में लाना चाहता हूं, मैंने, पता ही, गुरुजी ये मामला सिर्फ पर्यावरण का नहीं है, अब ये मामला मिरख्याल से वरक्ष लगाना हमारे लिए आज राष्टरवाद से जुड़ रहा है, उसकी वज़े एक ही है, पिलकुल हमारी संस्कृति है, हमारा धर्म है, हमारा राष्टरवाद है, अच्छा राष्ट जिसके उपर मैं कुछ स्टोरीज कर रहा हूँ, लेकिन मैं आपसे साजा करना चाहता हूँ. अच्छा बता है. चीन की सबसे बड़ी दिक्तत ये है कि चीन अपने आविशाथा का 50 प्रतिशत भोजन आयाद करता है. और उसका कारण ये है कि उसको फैक्ट्रियां लगाने की वज़े से पिछले 30 साल में चीन ने अपने देश के फ्रक्षों को और वहाँ जंगलों में रहने वाले जानवरों को खा लिया है. आज उसको एक्टा है कि उसका इंटरनेशनल वर्ल्ड में पानी की क्वालिटी में चीन का पानी ग्रेड फाइव है. ग्रेड फाइव का मतलब यह होता है कि ऐसा नाला जिसमें फैक्ट्री का मलवा जा रहा हो और अगर बारिश होने के बाद उस नाले में बारिश का पानी पहले के पड़िघए उसकी जो क्वालिटी होगीilla वह चीन के ग्राउंड वॉटर की हुल Kerryंघए है गुरुझी कि इन का ऐसा मानना है कि आज पूरी दुनिया में क्या ईसी दवस्ता हो सकती है कि जैसी स्थिती चीन की है वैसी पूरी दुनिया की हो जाए मेरा ऐसा अनुमान है और मेरा ये विश्वास है शोद की अनुसार कि चीन जास को बगर चूपी देनी है तो उसका इकलोता मात्र साधन ये है कि जो भी देश जल जंगल और जमी इन तीन चीजों को जो भी देश बचा पाएगा वो चीन से मुगावर बढ़िया बिल्कुल भी ये देखे ये सास्वत है ये जो जितने भी उद्योग लगते हैं उद्योग लगना अच्छी बात है लेकिन उद्योग परयावरन की कीमत पर नहीं लगना चाहिए उद्योग इस प्रकार से लगाए जाने चाहिए कि जो हमारे परयावरन को ब्रक्षों को हानी ना पहुचाएं हमारे भूमिगत जल को और हमारी नदियों तालावों को हानी ना पहुचाएं कि तभी वो उद्योग सफल हो सकते हैं अनिथा वो बिनास के कारण बनते हैं तो जीन उसी मार्ग पर बढ़ चुका है और वहां पर उसने पाहाड़ों को समतल कर दिया है तो वह मतलब परियावरण के प्रती कोई लगाओ नहीं है यह बल उनको पैसे कमाने के अलाबा बाकी सब हमारे यह तो आश्रम व्यवस्ता होती थी पहले आश्रम में जंगलों में सूखी हुई लकडियां लाकर उससे बोजन बनाए जाता था किसी भी हरे व्रक्ष की एक भी टहन नहीं काटी जाती थी लेकन यह कालांतर में यह सब जंगलों के लखनियों के व्यवपार चालू हुए तो उससे यह बड़ी बड़ी इमारतें खड़ी हुई तो अब उस पर ब्रेक आया है लेकन अभी भी उसमें काफी आवश्यक है कि यदी पूरा देश पूरे देश के लोग जागरूख हो जाएं और कम से कम पांच-पांच ब्रक्ष अपने जीवन काल में लगा दें तो तब भी इस देश को हरा भरा बनाने में उनका बहुत बड़ा योगदान हो सकता है गुरू जी हमने तो संकल्पी यह लिया है कि प्रतेक सनातन धर्म को मानने वाला जैक अधिसी कर दो भूगद यह खुए तो बहुत ही बड़ा उप्लप दोगी नहीं विलकुल मोख्ष किया उसको सब कुछ प्राप्त हो जाएगा भरा रज प्रागर्तिक संपदाओं से परिपूर है तर यहीं अधिर्वार्य टोषिक संपदाओं से परिपूर्ण है यें लि अब जो था भारत वर्ष में सब कुछ था हमने अपनी बेफुपियों की वज़े से इसको खो दिया है तीवी भी चल रही है बैक्ग्राउंड में कहीं तो अब जो था भारत वर्ष में जिसके घर भी जल रहा है उसको अनल में ज़रूरी है बच्चु कर दें मूट कर दें जी तो मैं यह कह रहा था कि यह सारी विवस्थाएं ठी आज हमारी या कह लें कि धर्म के प्रति हमारी आस्था कमजोर हुई है जिसका नतीजा है कि अज हम भारत जैसे देश में अगर ग्राउंड वाटर टेबल कमजोर हो रहा है भारत जैसे तेश में अगर खेती की जमीने तेजी से बंजर होती जा रही है भारत जैसे देश में अगर लाखो हेक्टेर जंगल हर साल कट रहे हैं तो ये दो चीज़े बता रही है एक हमने सनातन धर्म को मानना कहीं से हमारी आस्था कमजोर हुई है और एक बहुत बड़ा हमारे सामने संकल्प ये भी होना चीए और मेरे हिसाब से ये व्रक्षा रोपन के माध्यम से हम सनातन धर्म में अपनी आस्था को वापिस से स्थापित करनी की चेश्टा करने हैं मेरे हिसाब से गुरु जी त्रिकुटी हो रही है ये सनातन धर्म में हमारी आस्था को पुनेह स्थापित करने का एक ये संकल्प है चीज जैसे दुश्मनों से अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए एक ये संकल्प है और तीसरे हमारे आने वाले भविश्य हमारे आने वाले जनसंख्या के लिए हम जितना हमने कंजूम किया उससे जादा हम दे करके जाएं इसके लिए ये संकल्प ऐसे मेरी मन में भावना है गुरुजी आप अगर इसमें कुछ आड़ करतेंगे तो उसको ही हम concluding remark लेकर के आज की मीटिंग को यहीं संपन्न करेंगे और नए हर्षोल लास्ते आकेश भिया कल हम फिर से स्टार्ट करेंगे मैं आपकी बात से पूरा सहमत हूँ ते कि मैंने सर प्रतम एक बात कही थी कि हमारा जन जीवन हमारा संसार पंच तत्व के आधार पर निर्मित है पंच तत्व क्या क्या है जल, बायू आकाश, प्रत्वी और अगनी इनमें जब असंतुलन होता है तो विनाश होता है इनमें संतुलन कभी स्थापित होगा जब हमारे यहांके जल, जंगल, जमीन तीनों सुद्रुड रहेंगे तीनों सुरक्षित रहेंगे जमीन में भी ब्रिद्धी होगी और जंगल में भी ब्रिद्धी होगी तो एक मात्र तरीका है ब्रक्षा रोपन जो जल का जमीन का और प्रक्रतिका समरक्षन करता है इसलिए मैं इस बात पर सब कुछ होगा जीवन जीवन उसी से होगा आप देख लेजिए कि टीटी नगर की हवा और पुराने भोपाल की हवा आप जमीन आश्मान का फर्थ पुराने चौक में चले जाएए और टीटी नगर में घूमिये जब यह चल चले जाएए आप चौक की गलियों में कोई मॉर्निंग वाक करता हुआ नहीं मिलेगा उसको कमला पार्क पर आना पड़ेगा या फिर में सिटी आना पड़ेगा या नए भोपाल में कहीं कहीं बन बिहार की तरह पाना पड़ेगा तो इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि सुद्ध बायू तभी मिलेगी जहां ब्रक्ष होंगे ब्रक्षों के समू होंगे तो आपको सुद्ध बायू मिलेगा इसलिए ब्रक्षों पर दया करना बहुत आवश्यक है और उनको उनका जितना रोपन करेंगे उथनांगी जीवन बड़ेगा उतनाई आपका boarding करेंगे और भेंब हो भी तभी करेंगे समाज के लिए कि जो सभनेने क्यों इस बैठक में आके और अपने विचार रखे जो देन हैं तरह वेक्ति अपने अपने समाज की बैठक बुलाएं और वेठक की उस बैठक में एक परिवार तक इस चीज की जानकारी पोँचाएं और पर्चों तक लिए हमारा जन आंदोलन का रूप ले ले इस तरीके से सोसल मीडिया और मीडिया पर इस चीज के लिए परसार्फ करें मैं आज इसकी ख़बर पुरी एक बना के डालता हूं किसी पर्टिकुलर एक समाज का कारिक्न महीं है तर्व समाज का है सर्व समाज के आंदोलन को ले लेकर चले हम के बल ज्यादा है तो अपने अपनी खभर्क तो जिससे कि ये जन अंदुलन लेने लगे। तो जो समाज के लोग नहीं कर रहे होंगे। तो जो प्रिकृति के वारे में जिसनी चंता कर रहे होंगे। और हम जो सोच रहे हैं किस तरीके से इस चीज के लिए करना चाहिए। तो मिश्चित मान के चलिए कि साइद हम उसको करने में कहीं न कहीं जो जिस रूप में चल रहे हैं। इसके लिए परिपूर भी हो जाएंगे और उहां तक पहुंच सकते हैं। मेरा एक ही किवल आप सबसे आग्रा है कि जिस तरीके से रितेश जी ने और हमारे धर्मादिकारी पंडेत राजोर रिया जी ने हम सक्के लिए माध दिरस्त किया है। कि अधि हम इसी के अनूप कारेंगे। तो प्रकृति के ऊपर भी कही न कहीं हमारा ये के सायोग होगा। और देशित्में और समाज इतने हम कहीं न कहीं बहुत आगे बढ़ते हैं। बहुत बहुत धन्वाद। बहुत धन्वाद। नमस्कार, सभी को नमस्कार। जब एक बात याद रखे हो। सभ दो Amazing सभ एक ब्रक्ष के पत्ते हैं। धर्म हमारा ब्रक्ष है और हम एक तरह से प्योहर कीजिए। इस तरह से प्योहर कीजिए। एक ब्रक्ष के रूप में स्थापित हो जाएंगो और सारे समाज उसके पत्ते… तो बहुती आनंद दायक यह मीटिंग रहा और अब तो इसके लिए अजय वह सब बिस लोगों को जो समाज के लोग जो भी कारिक्यम को कर रहा है उसकी डिटेल्स तो कहीं न कहा हम यूटूब चैनल के माध्यम से उसकी जानकारी है ज्यादा सु ज्यादा लोगों में प्रसाथ करने की कुर्सेस करेंगे आप लोग अपना वीडियो भी बना सकते हैं मुझे दें हम आप सब के वीडियो जम डाल देंगे उसके ऊपर यादे ज्याद ज्याद नमस्कार सभी को नमस्कार नमस्कर नमस्कार